आज में हूं अपना गाउं पर तो अब और या लोग हम सेलिबरेट करते हैं कातिको पुनिमा राशपुनिमा भी बोल सकते हैं तो हमारे गाउं में हुआ था जो पुजा हुआ था तो आज उसका विसर्जन है तो अभी फिलाल गाउं में चल लाए और दीजे विजे डियानस चल आए तो में सचा चलो एक छोड़ा सब लोग बना लेते हैं वैसे गाउं के लोगों को अक्छली हर चीज में मतलब क्या है पुजा पूजा है और जो पुजा होता है और सब्सक्राइब करते हैं तो फिलाल हमें जा रहा हूं वहां पे जो इस देखने के लिए और यह चोटा सब्लोग में इसलिए आपको देखाया और आप इस वीडियो पे नेया हो तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर देना और एक लाइक कर देना तो चलिए देखते हैं कि काउंको इसलिएसन के अशा हो रहा है वीद है आपको यह वीडियो जरूर मुझाएगा आपको पाल आपको पर आपको देखाया और आपको शेखते हैं कि यह वीदोग में आपको पहा है वीदार आपकोट हैं कि अल्ड़ खबादा आपको अल्ड़िए यह जरू है आई आप अ किल यद झारी और है झाल झाल तो दोस्तों आप देख सेकते हो जैसे किसन कनहया और राधा जी का बंदना हो रहा है यह एक विधी है मतलब उनका पूजा किया जाता है पूरा गाउं गोंते हैं किसन कनहया और राधा जी और उनको पूरा आरती किया जाता है उनका पूजा किया जाता है और उसके बाद वो दोही बेचते हैं सबको पुरे गाउं में बढ़ता है ये जो विधी है बहुत पुराना परंपरा है कब से चल रहा है ये तो मुझे नहीं बालब लेकिन ये बहुत जोरी होता है मतलब आर्ती गया जाता है और उसके पास दही दिया जाता है उसको प्रसादी करते हैं बोलते हैं और इसका एंड में जो ये आप देख सकते हैं यह पूरा है दही है इसको तोड़ देते हैं सबसे लाश्क में ये जिन पर आप देखने वाले हों कर दो प्रसादी कर दोप एंड पर देखस्वेश कर दोपास्टी है झाले हैं झाल झाल तो यहां पे जो यहां पे पुजया हो इस ता केशन करने हैं पूरा गूमते हैं इसक वर गूमने के बाद जो मटका होता है जहां पे दही होता है उसको तोड़ते हैं और कहते हैं कि जो भी उस मतलब मिट्टी का बनावा जो मत्का उसका जो छोटा-चोटी टुकुडे हो जाता है उसको सब कलेक करते हैं कहते हैं जो ज्यादा लग्क करता है वह ज्यादा लग्की होता है यह सच में होता है कि क्या होता है मुझे तो नहीं पता है लेकिन आप देखिएगा अभी इस मस्का को तोड़ेंगे और तोड़ने के बाद सब कलिक करेंगे झाल झाल